नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली है, अभी बच्चे हैं, बाल अवस्था है अभी इनकी, लेकिन आगे जाके बहुत बड़ी चीज़ इनकी हथेली में दिखाई दे रही है। एक तो हथेली का आकार अगर आप देखेंगे तो निश्चित तौर पे जो है आयताकार दिखाई दे रहा है। एक जिज्ञासा प्रवृत्ति का व्यक्तित्व रहेगा, एनालिटिकल स्वभाव वाला व्यक्तित्व रहेगा, दार्शनिक हाथ है और कहीं ना कहीं आगे चलकर जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी पॉजिटिव सोच ज़्यादा हावी रहेगी और उसका बहुत अच्छा फायदा मिलेगा। बहुत बड़ी किस्मत वाले व्यक्ति हैं, लेकिन थोड़ा सा जो है धैर्य की कमी दिखाई दे रही है। अगर थोड़ा एक बार भी अगर असफल हो जाते हैं तो थोड़ा सा जो है डिप्रेशन में चले जाते, चिंताएँ ज़्यादा करते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए। देखो, अभी आप कितना भी कुछ करो तो बहुत बड़ी सफलता कम है, लेकिन जीवन काल के 22वें वर्ष से आपके जीवन में बहुत बड़ी सफलता है। जो अभी तक आपने नींव रखी है, जो आप मेहनत कर रहे हैं और जो आप ईंटें रख रही हैं, नींव रख रहे हैं, 22वें वर्ष में वो पूरी तरह से निखर कर आएगा और इसका ज़बरदस्त प्रभाव आपके जीवन पर पड़ेगा। आप अपने देश में नहीं, विदेशों तक जो है कहीं ना कहीं अपना नाम कमाएंगे। ये आपकी हथेली स्पष्ट तरीके से बता रही है। दो चीज़ें बहुत अच्छी हैं। एक तो देखिएगा, आपकी जीवन की लकीर इस तरह से पीछे की ओर आ रही है और इस जीवन की लकीर से अगर हम ध्यान से देखते हैं तो इस जीवन की लकीर से एक रेखा इस प्रकार से जाती हुई और ये बुद्ध की ओर जो है, अब इसमें लकीर इस प्रकार से है, ये देखिएगा, ये इस प्रकार से जा रही है, थोड़ा धुंधली है लेकिन बुद्ध की ओर जा रखी है। लेकिन अभी क्या है, ये मजबूत नहीं है, लेकिन कहाँ से निकल रही है, जीवन की लकीर से निकल रही है और बुद्ध की ओर जा रही है। और बुद्ध भी क्या है, हल्का अनबैलेंस है, तो अभी चीज़ें उभर नहीं रही है। हाँ, ढाई वर्षों के बाद से चीज़ें बेहतरीन अवस्था में आएगा, आपको इसका पुरस्कार मिलने बैठ जाएगा जो आप काम कर रहे हैं। 22वें वर्ष से इस क्षेत्र में बहुत बड़ी उपलब्धि आप हासिल कर लेंगे और कहीं ना कहीं आपका मेहनताना आपको मिल जाएगा। अब इससे क्या होता है, जीवन रेखा से मरकरी माउंट पे निकलने का मतलब ऐसा व्यक्ति बहुत बुद्धिजीवी होते हैं। ऐसे जो लोग होते हैं वो मैथमेटिक्स मैथिशियन, साइंटिस्ट, ऑरेटर, खिलाड़ी और पत्रकारिता जैसे क्षेत्र में जाते हैं और बड़ा नाम कमाते हैं। आप भी इन्हीं में से एक क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, लंबे समय से हैं, लेकिन अभी तक आपको उसका जो है पूरा फायदा नहीं मिला है। हाँ, निश्चित रूप से अगर देखा जाए तो आने वाले समय में आपको इसका अच्छा फायदा मिलने वाला है। दूसरा अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो देखिएगा यहाँ पे ये भाग उठा हुआ है, छोटा काम भी करेंगे तो नेम फेम पाने की इच्छा आपके अंदर बहुत ज़्यादा रहने वाली है, ठीक है ना। आपको क्या करना है, मैं उपाय विधिवत तरीके से लिख के आपको भेज रहा हूँ, ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूँ, ज़रूर करिएगा, निश्चित ही बहुत अच्छा लाभ आपको प्राप्त होगा। यहाँ पे अगर हम देखते हैं आपके मणिबंध में, तो मणिबंध में दो लकीरें दिखाई दे रही है। इसका मतलब है, देखिएगा, अगर आप सोचेंगे कि किसी की मेहरबानी से, किसी की दया से आप जीवन में आगे बढ़ सकते हैं, जीवन में जो है बहुत बड़ी कामयाबी पा सकते हैं, तो ऐसा नहीं है। स्वयं की मेहनत और स्वयं के परिश्रम से आप अपने जीवन काल में श्रेष्ठ सफलता हासिल करेंगे। हालांकि ये चीज़, ये चीज़ और ये चीज़ बता रही है कि जीवन का जो प्रारंभिक दौर है आपका, उस प्रारंभिक दौर में संघर्ष बना रहेगा, लेकिन इसी संघर्ष से उठकर आप हर सुख को पाएंगे और हर सुख का आप भोग भी करेंगे। यहाँ पे ये चीज़ें स्पष्ट दिखाई दे रही है। दूसरी बात अगर हम यहाँ पे करें तो आपकी हृदय की रेखा इस तरह से आती हुई और सीधा देवगुरु बृहस्पति से युक्ति बना रही है। ये बहुत अच्छी चीज़ है। आपका व्यक्तित्व तो बहुत श्रेष्ठ है, सबके लिए सोचने वाले व्यक्ति हैं आप। नॉलेज बहुत अच्छी रहेगी, बुद्धिमान होंगे, तेजस्वी रहेंगे और प्रेम के मामले में भी बहुत श्रेष्ठता आपको हासिल हो रही है। जिसको भी आप प्रेम करेंगे, प्यार करेंगे, उसको हृदय की गहराई से प्रेम करेंगे और अंत तक निभाने वाला व्यक्तित्व आपका रहेगा, यहाँ पे दिखाई दे रहा है। लेकिन बृहस्पति के कारण स्वाभिमानी होंगे, स्वाभिमान में कई बार जो है ईगो प्रॉब्लम का पुट भी आएगा, लेकिन दिक्कत वाले कोई चीज़ नहीं रहेगी, पूर्णतः विश्वासी रहेंगे, विश्वास किया जा सकता है, ऐसा व्यक्तित्व रहेगा। मानी निर्मल हृदय के व्यक्ति होंगे आप। निश्चित ही जीवन में आपको मान, पद, प्रतिष्ठा, ऊंचे पद की प्राप्ति होगी, इसमें कोई शंका नहीं दिखाई दे रही है। और वैसे भी ये योग बता रहा है कि आप अपने जीवन काल में चाहे जिस प्रकार से हो, चाहे व्यापार करें, चाहे नौकरी करें, चाहे और भी काम करें, समाज में एक श्रेष्ठ जीवन व्यतीत करेंगे। बहुत अच्छी रेखा है, बहुत ही बड़े अच्छे फल देने वाली रेखा आपकी हृदय की रेखा है। मस्तिष्क की रेखा बहुत शानदार है यहाँ पे। भले ही ये जो दौर है ये थोड़ा संघर्षों से भरा हुआ दौर है, लेकिन इससे उभरने के बाद यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रहा है और कम से कम चीज़ें बेहतर हो रही हैं बाईसवें वर्ष से, जीवन काल के 22 ईयर से। निश्चित ही अगर हम कहें कि आपका जो बौद्धिक स्तर है बेहतरीन रहने वाला है, एक विवेकवान व्यक्तित्व जागृत हो रहा है और अपने विवेक से हर समय कुछ ना कुछ सकारात्मक सोचेंगे, जीवन काल के लिए योजनाएं बनेंगे और दिमाग से ज़्यादा काम करेंगे और बौद्धिक स्तर के कारण जीवन में श्रेष्ठता हासिल होगी, यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आपकी जीवन की रेखा इस तरह से आती हुई और यहाँ पे बनी एक मछली की ओर जा रही है। ये जीवन की रेखा और केतु की मछली से मिलान, ये बहुत बड़ी चीज़ है, ध्यान रखें, बहुत कम हथेलियों में होता है। मानी आप जो है अपने जीवन काल में बहुत बड़ी यात्रा करेंगे और वो यात्रा आपके जीवन को एक बहुत अच्छी दिशा में ले जाएगी। जो आप जाना चाहते हैं ना विदेश को, उस चीज़ को पूरा करने के लिए निश्चित तौर पे आपको उसी चीज़ में ज़्यादा सफलता है। ठीक है ना। अपने को मेंटेन रखो, अपने को पूरी तरह से ठीक कर लो और उसके बाद जो है आप उस चीज़ के लिए विदेश जा सकते हैं और उसमें आपको बड़ी कामयाबी होगी। इसमें स्पष्ट दिखाई दे रहा है, 0.1% भी किंतु परंतु नहीं दिखाई दे रहा है। बेफिक्र रहें और अपने काम को जारी रखें। लेकिन अगर आप ये चाहते हैं कि मुझे तुरंत जो है सफलता मिल जाए, ये अभी नहीं है। ध्यान रखें, इसका समय एक निश्चित है, 22वें वर्ष से इसका समय दिखाई दे रहा है। और एक बात और ध्यान रखें जीवन में, आपका जीवन चाहे बहुत श्रेष्ठ स्तर तक पहुँच जाए, लेकिन तो भी आपके जीवन काल के बयालीसवें वर्ष तक, 42 ईयर तक जीवन में बीच-बीच में संघर्ष भी आएगा और जल्दबाजी में, भावनाओं में आके बहुत बड़ा डिसीजन अगर ले लिया आपने तो धन हानि भी होगी। और बयालीसवें वर्ष तक कोई व्यापार न करे, क्योंकि व्यापार में नुकसान की संभावनाएँ दिखाई दे रही हैं और बहुत ज़रूरी हो आपको व्यापार करना बयालीसवें वर्ष से पहले, तो पार्टनरशिप में व्यापार न करें। एक बात का ध्यान रखें, खूब मेहनत करने पर ही आपको सफलता मिलेगी और खूब ज़्यादा मेहनत करने पर ही आपके पास धन आएगा। और ख़ासकर बहुत बड़े रूप में धन कमाने की जो स्थिति है थोड़ी सी लेट आती हुई दिखाई दे रही है। हाँ, जीवन का जो संघर्ष है, जो उठापटक है, वो बयालीसवें वर्ष में जो है विराम ले लेगा। और एक बात बहुत अच्छी है, बुढ़ापा आपका बेहतरीन गुजरने वाला है। मानी बुढ़ापे में आप अपनी जवानी में इस प्रकार के काम करेंगे कि बुढ़ापा आपका जो है एक शानदार स्थिति का गुजरेगा। लेकिन थोड़ा सा पीठ का दर्द है, घुटने का दर्द है, कमर की प्रॉब्लम है, इसकी संभावना उम्र के साथ साथ बढ़ सकती है। तो इसके लिए योगा है, प्राणायाम है, मेडिटेशन वगैरह है, ये चीज़ें ज़रूर करें तो ये चीज़ नहीं होगी। निश्चित तौर पे आपको जो है इसमें जो है ध्यान देना चाहिए। अब यहाँ पे देखेंगे, इसके बारे में हमने जो है यहाँ पे बता दिया है। ये जो लकीर जा रही थी अभी मैंने बताया था आपको, ये वाली लकीर निश्चित तौर पे, और एक लकीर यहाँ से भी जा रही है। अभी लकीरें जो है ना उदयमान स्थिति में है। कम से कम जो है साढ़े तीन वर्ष के बाद ये स्पष्ट होंगे, उसके बाद ही अपना फल देंगे। तो बाईसवें वर्ष से ही यहाँ पे अच्छा दिखाई दे रहा है, लेकिन आयु बहुत अच्छी रहेगी, सफलता जीवन में ज़बरदस्त मिलेगी। जैसे जैसे ये स्पष्ट रूप में उभरेंगी वैसे वैसे सफलता का स्तर उभरेगा और कहीं ना कहीं बोलने के ढंग के कारण भी आपको जो है जीवन में फायदा होगा। करियर और धन की रेखा इस प्रकार से जाती हुई दिखाई दे रही है और इस प्रकार से जा रही है उच्च पद की तरफ। तो कहीं ना कहीं मेहनती बहुत हैं, मान सम्मान प्रतिष्ठा बहुत अच्छी मिलेगी और जीवन में लाभ भी बहुत अच्छा मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। थोड़ा बीच में जो है ये जो समय चल रहा है इसमें थोड़ा सा जो है उतार चढ़ाव ज़्यादा दिखाई दे रहा है, लेकिन उसके बाद चीज़ें बहुत अच्छी हैं। एक बात का ध्यान रखना, हनुमान जी आपके इष्ट देव हैं। जितना ज़्यादा समर्पण रहेगा जीवन में उतनी उन्नति, उतनी तरक्की और उतना शानदार स्थिति का जीवन व्यतीत होगा। ये उंगली सीधी खड़ी है तो लीडरशिप की क्वालिटी आपके अंदर बहुत अच्छी है, स्वाभिमान के गुण बहुत ज़्यादा हैं और कहीं ना कहीं औरों पर शासन करने की इच्छा भी आपके अंदर प्रबल रूप में रहेगी। मिडिल फिंगर जो है हल्की टर्न हो रही है। कुछ ज़्यादा मेहनत और परिश्रम करने के बाद ही जीवन में ज़्यादा सफलता हासिल होगी और कई बार दौड़ा धोपी का काम भी बना रहेगा। सूर्य की उंगली पूरी तरह से झुक रखी है मिडिल फिंगर की तरफ। निश्चित तौर पे अगर हम देखें तो यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा और अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा भी आपके अंदर बहुत ज़्यादा रहने वाली है। यहाँ पे दोनों हथेली बर, उंगलियां बराबर हैं और दोनों मिडिल फिंगर से छोटी हैं। धन और यश की भूख है आपके अंदर। पैसा और सम्मान ऐसा लग रहा आपके लिए बहुत ज़रूरी हो गया है और आपका जीवन का मात्र लक्ष्य भी यही बना रहेगा। ये स्पष्ट तरीके से आपकी हथेली उंगलियां कह रही है। ये उंगली सीधी खड़ी है, बहुत बेहतरीन, और इसके पहले पूर्व तक पहुंच रही है। देखिएगा, अगर आप व्यापार करते हैं बयालीसवें वर्ष के बाद से तो उत्कृष्ट व्यापारी होंगे और अगर उससे पहले किसी भी क्षेत्र में काम कर रहे हों, अधिकारी लेवल का व्यक्तित्व आपका उभर कर आएगा। जीवन में उच्च वर्ग का व्यक्तित्व रहेगा, श्रेष्ठ और सफलता आपको हासिल होगी और जो कम्युनिकेशन स्किल्स है उसके दम पे जो है आप सफलता प्राप्त करेंगे। एक बात और देखिएगा, जब कनिष्ठिका उंगली इस प्रकार से लंबवत खड़ी होती है अपने क्षेत्र में, सीधी खड़ी होती है, तो ऐसा व्यक्ति स्वयं उद्यमी तो होता है, साथ में कुछ ऐसे करने की फितरत में रहता है जिन अच्छे कार्यों के लिए लोग उसे सदैव याद रखें, और यही आपके अंदर है और यही चीज़ें आप निश्चित रूप से करेंगे भी, आपकी उंगली बता रही है। लेकिन देखिएगा, इसके बारे में मैंने पहले ही बता दिया है, थोड़ा ये संघर्षों को दिखा रहा है। शुक्र का अगर हम पर्वत देखते हैं तो वर्टिकल लाइनें स्पष्ट दिखाई दे रही है। आने वाले समय में अपने कार्य के प्रति जुझारूपन बढ़ने वाला है। जिस कार्य को हाथ में लेंगे, जब तक पूरा नहीं होता है तब तक छोड़ेंगे नहीं, बस एक जिद्द पकड़ी रहेगी कि ये पूरा करना ही करना है अंत तक, जब तक एक परसेंट भी न रहेगा संभावना, तब तक उसको हाथ में लेके रहेंगे, पूरा करके ही दम लेंगे। और जैसे जैसे एक्सपीरियंस बढ़ेगा वैसे वैसे जो है जीवन में उस चीज़ का पद भी बढ़ेगा। तो ये थी वर्टिकल लाइनें। अब शुक्र देखें बहुत अच्छा है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा जो है ज़्यादा उभर गया है, वैसे अच्छा है। अच्छा होने का मतलब है कि एक तो ये पीछे की तरफ झुक रहा है, तो घूमने फिरने के बहुत ज़्यादा शौकीन रहेंगे आने वाले समय में। दूसरा, अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवार कर रखना, ये चीज़ें अच्छी रहेंगी। नई चीज़ों के प्रति रुझान रहेगा, चाहे नया प्रकार का फैशन हो, नई प्रकार की टेक्नोलॉजी हो, नई प्रकार के कपड़े हों या नई प्रकार की कुछ चीज़ें हों। भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ बहुत ज़्यादा आकर्षण रहेगा और इसको पाने के लिए जो है बहुत ज़्यादा मेहनत भी करेंगे। ग्लैमर की तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन आपका रहने वाला है। ये ज़्यादा उठा हुआ है तो थोड़ा मानसिक परेशानियों का सामना आपको करना पड़ रहा है। बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा परिश्रम कर रहे हैं, लेकिन तो भी अभाव की स्थिति है, उसमें सफल नहीं हो पा रहे हैं। जीवन कहीं ना कहीं सब कुछ होते हुए भी, सारे साधन होते हुए भी उस सुख की प्राप्ति नहीं हो पा रही है जो सुख वास्तव में आपको चाहिए। यहाँ पे अगर हम निम्न मंगल को देखते हैं और उच्च मंगल को देखते हैं तो पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा आने वाले समय में और एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा। बृहस्पति की स्थिति देखें, बृहस्पति आपका अच्छा है। देखोगे अपने जीवन में इसके कारण स्वयं तो आप उन्नति करेंगे ही, जो आपसे जुड़ेगा या आपके संसर्ग में आएगा उसे भी आप उन्नति करने में सहायता प्रदान करेंगे, सहयोगी बन के रहेंगे, स्वाभिमानी होंगे, विद्वान बहुत ज़्यादा होंगे और न्यायप्रिय व्यक्तित्व आपका रहेगा। हमेशा अपनी बातों का निर्वहन करने वाले व्यक्ति रहेंगे और दूसरों की मदद करने की भावना भी आपके अंदर बहुत बड़ी मात्रा में है। धार्मिक भावनाएँ भी धीरे-धीरे बहुत अच्छे रूप में आपके अंदर रहेगी। ज्ञानी बहुत ज़्यादा होंगे, साथ में आत्मज्ञानी भी होंगे। और जीवन में इन बृहस्पति जी के कारण यकीन मानिएगा आपको अपार मान सम्मान मिलेगा। जीवन में बहुत सारा सम्मान मिलेगा, चाहे सड़क का किनारा हो, चाहे महलों की ऊंचाई हो, हर जगह आपको सम्मान मिलेगा। और जो आजकल थोड़ी समस्याएँ हैं ये हमेशा नहीं रहेगी, निकल जाएँगे आप इस समस्या से बाहर। और निश्चित रूप से मैं कुछ उपाय दे रहा हूँ।
शनि बहुत अच्छा है, शनि का प्रभाव भी बहुत अच्छा रहेगा। थोड़ा चीज़ों में असफलता की प्राप्ति हो रही है। मैं सूर्य की एक उपासना दे रहा हूँ, इनके निमित्त करिएगा, लाभ होगा। थोड़ा हरी सब्जी है, हरे फल है, हरी दालें हैं, इनका ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करवाइएगा। और एक चंदन की खुशबू वाला परफ्यूम आता है, अगर इनको एलर्जी नहीं है परफ्यूम से तो निश्चित रूप से जो है स्नान करने के बाद रोज़ थोड़ा सा जो है इनके बदन पे ज़रूर डालें। एक हरा रुमाल इनके पास रखें, चाहे इनका ऑफिस के बैग में हो, मनी इनका स्कूल के बैग में हो, या जो है इनकी जेब में हो, इसको इस्तेमाल ना करें, सिंबल के तौर पे रखें। और एक आ, हरे कलर की मिट्टी की गणेश जी की मूर्ति इनके पढ़ाई के कमरे में रखें। ये जब कहीं पे पढ़ने बैठे या कुछ चीज़ों को देखने बैठे तो इनकी नज़र प्रॉपर जो है उस मूर्ति पे बार बार पड़ती जाए। हरे कलर की, ग्रीन कलर की गणेश जी की मूर्ति, ठीक है ना, इनके पढ़ने वाले रूम में ज़रूर रखें, बहुत अच्छा चमत्कारिक लाभ इनको प्राप्त होगा। चंद्रमा भी धीरे धीरे अच्छा हो रहा है, तो इस चीज़ से बाहर निकल करके जो है इनको बहुत अच्छी चीज़ों का प्राप्ति होगी। अब देखिएगा, उपाय भी मैं ऑडियो के माध्यम से विधिवत तरीके से भेज रहा हूँ, इसी प्रकार से करेंगे निश्चित रूप से। देखो अभी दो से ढाई साल जो है चीज़ों को बैलेंस स्थिति में आने में लगेगा। बाईसवें वर्ष से जीवन में बहुत बड़ी उन्नति के योग बन रहे हैं, इनको सफलता मिलनी शुरू हो जाएगी, ठीक है ना। तो तब तक जो है आप इनको हैंडल करते रहेंगे तो बहुत अच्छी किस्मत भी है। और कहीं ना कहीं ऐसे करने की फितरत में है कि जिससे लोग इनको सदैव याद रखें, और ऐसा होगा भी। ये इनकी हथेली दिखाई दे रही है। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।